हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है sikkusports में। मैं आपका दोस्त सिकंदर शेख आज आपके लिए फिर से एक न्यू वैकेंसी जो कि Sports Quota की है। तो लास्ट तक बने रहना मेरे साथ और पूरा वीडियो देखना है ताकि आपको पता चले कि नॉर्मल में Sports वैकेंसी किस तरह आती है और, और किस किस गेम में आती है और कहाँ कहाँ पर आती है, किस Department में आती है। तो ये आपको पूरा इस वीडियो में पता चलेगा। तो लास्ट तक बने रहना और जो व्यूअर्स हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि जो भी न्यू vacancies आएंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा और वीडियो की भी अपडेट आप तक पहुंचती रहेंगी। तो चलो यहाँ बात करते हैं कि वैकेंसी कहाँ से ये रिलीज्ड हुई है। तो ये वैकेंसी रिलीज्ड हुई है, देखिए Delhi subordinate services selection board, यहाँ से नोटिफिकेशन जारी हुआ है। गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली की तरफ से ये नोटिस जारी हुआ है पूरा। और ये जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर है ज़ीरो सेवन डबल टू, ठीक है। डेट इसका पब्लिश डेट था बाईस, सॉरी, बीस जुलाई दो हज़ार बाईस। तो ये तो जब पब्लिश्ड हुआ तो ये मुझे पता चल गया था पब्लिश्ड हुआ है बोल के, पर मैंने इसका वीडियो लेट इसलिए बनाया है क्योंकि इसमें किस किस गेम के लोग अप्लाई करेंगे इसको लेकर के बहुत डाउट था। मतलब इसमें गेम लिस्ट नहीं दी गई थी और किस मेंस अप्लाई करेंगे वुमेंस अप्लाई करेंगे वो भी नहीं पता चल रहा था, और स्टेट का चलेगा नेशनल का चलेगा ये भी नहीं पता चल रहा था। वो पता करने में मुझे इतना समय लग गया। तो आज मुझे फाइनली इसका सब कुछ डिटेल मेरे पास आ चुका है। तो मैं आपको इस वीडियो में सारा कुछ बताऊंगा। वीडियो स्किप मत करना, पूरा एंड तक देखना, तभी समझ में आएगा कि आपको फॉर्म, अ, किस में आपको फिल करना है जो Sports Quota है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये फॉर्म जो है आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है और ऑल ओवर इंडिया से किसी भी राज्य के किसी भी स्टेट का मेंस वुमेंस फीमेल मेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी पोस्ट है इसमें, नेम ऑफ पोस्ट इसमें आपको काफ़ी दिखेंगे। जैसा इसमें मैनेजर है, फिर डिप्टी मैनेजर है, फिर तीसरे नंबर पे जो दिखेगा आपका Junior Labour Welfare Inspector। तो ये अपने काम का वैकेंसी है, यही वैकेंसी के बारे में हम बात करेंगे। इसका Department है Delhi Transport Corporation, group C का वैकेंसी है। ग्रेड पे आपको दो हज़ार का मिलेगा। और EWS के लिए इसमें ज़ीरो वैकेंसी है, EWS के लिए कोई वैकेंसी नहीं है। UR के लिए आपको पाँच वैकेंसी देखने मिलेंगी, OBC के लिए एक है और SC के लिए एक और ST के लिए यहाँ पर कोई वैकेंसी नहीं है। और ऐसी टोटल वैकेंसी inspector की यहाँ पे सात वैकेंसी है और वो जो सात वैकेंसी है वो टोटली Sports पर्सन के लिए रिजर्व्ड है, ठीक है। आप यहाँ पर देखिए, यहाँ दिख जाएगा आपको, देखिए ये सेवन और ये साथ के साथ जो है Sports के लिए रिजर्व्ड है। तो ये प्योरली जो है Junior Labour Welfare Inspector का वैकेंसी Sports के लिए है। इसमें जो नॉर्मल पर्सन है वो अप्लाई नहीं कर सकते, उनके लिए ये रिजर्व नहीं है। वो अप्लाई भी करेंगे तो बाद में जो है उनको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इसको ऑनलाइन अप्लाई करने की लास्ट डेट 27 अगस्त 2022 है। रात के ग्यारह बज के उनसाठ मिनट तक ये फॉर्म चालू रहेगा, उसके बाद बंद हो जाएगा। तो कल जा कर के इसको आपने अप्लाई करना है। पहले पूरा जो है इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन सारा चीज़ आप जान लीजिए। अगर आप एलिजिबल होते हो तो जा कर के इसको ऑनलाइन अप्लाई कर देना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। तो अब इसके क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो नीचे आना पड़ेगा। आपने पोस्ट याद, पोस्ट कोड याद रखना है इसका, पंद्रह बाईस जो है अपना इसका पोस्ट कोड है, ठीक है। अब नीचे में आना है तो नीचे में आपको इस पीडीएफ में सभी पोस्ट के लिए जो है, इसमें अकाउंटेंट का है, असिस्टेंट का है, सभी पोस्ट के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन है, एज लिमिट है। तो वो तो नॉर्मल वैकेंसी, उसमें तो कोई भी अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अभी अपना पोस्ट कोड था पंद्रह बाईस, ठीक है, ये वाला पंद्रह बाईस। नेम ऑफ पोस्ट अपना जो है junior labour welfare inspector, department जो है Delhi Transport Corporation. यहाँ वैकेंसी पोजीशन दी है पूरी, देखो include sport person seven vacancy. Qualification जो रहेंगे आपको ट्वेल्थ पास चाहिए। साथ में देखिए यहाँ पर मैं अच्छे से लिखा है state national level players on popular sports. तो ये पॉपुलर Sports कौन से कौन से है यही पता नहीं चल रहा था कि पॉपुलर Sports क्या है, कितने Games है उसमें। आ, तो अभी देखो सभी के सभी प्लेयर को क्या लगेगा नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद, मेरा गेम भी पॉपुलर है, मेरा गेम भी पॉपुलर है, ऐसा थोड़ी है कि मेरा नहीं है, मेरा भी तो पॉपुलर है। तो ये सोच करके सभी इसमें अप्लाई कर देंगे, ऐसा मत करना। तो लास्ट में मैं बताऊंगा आपको कि इसमें गेम लिस्ट क्या है। तो यहाँ पर आप ये पे स्केल की बात करेंगे तो इसमें कोई एक्सपीरियंस भी नहीं लग रहा है। यहाँ पर देखिए कोई एक्सपीरियंस नहीं है इसमें, सिर्फ यहाँ पे आपको ट्वेल्थ पास चाहिए और साथ में नेशनल या स्टेट अपने खेला रहना चाहिए। अब यहाँ पे पे स्केल तो मैंने पहले ही बताया, तो ये फिर भी बता देता हूँ, पाँच हज़ार दो सौ से लेकर के बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे जो है आपका दो हज़ार रहेगा। ग्रुप सी का वैकेंसी है, नॉन गेजिटेड है और ये रेगुलर वैकेंसी है। एज लिमिट यहाँ पर बात करेंगे तो थर्टी फाइव ईयर्स तक आप अप्लाई कर सकते हो, अठारह से थर्टी फाइव ईयर। इसमें एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा, तो नीचे में एज रिलैक्सेशन के बारे में भी बात करेंगे। तो बीच में थोड़ा बहुत आपको इसके बारे में ऑनलाइन डेट और एप्लीकेशन फ़ीस ये सारा कुछ दिखेगा इसमें, तो वो भी बात कर लेंगे हम। नीचे देखो, इसके एकदम नीचे में आना पड़ेगा आपको, ये सारा कुछ बाकी डिपार्टमेंट्स के vacancies है वो छोड़ करके आपको एकदम नीचे में आना है, तब आपको इसमें बहुत कुछ दिखेगा। यहाँ पर डेट भी रहेगा, लास्ट डेट, और ऑनलाइन की फ़ीस क्या रहेंगी, और ये सब कुछ इसमें लिखा रहेगा इस पीडीएफ में। इस पीडीएफ को आपको डाउनलोड करना है ना, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से जा कर के आप डाउनलोड भी कर सकते हो, साथ में आप इसको अप्लाई भी कर सकते हो, है ना। तो देखिए यहाँ पर मैं अब इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, देखो इंडियन सिटीज़न यानी कि कोई भी इंडिया से हो वो बिल्कुल इसमें अप्लाई कर सकता है। हाउ टू अप्लाई जो है मैंने पहले ही बताया, ऑनलाइन अप्लाई करना है। लास्ट डेट 27 अगस्त है। देखो ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन मिनट्स पी एम, तो बाद में जो है लिंक जो है बंद हो जाएगा। और वेबसाइट देखिए यहाँ पर लिखा भी है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, दोनों तरफ से आप जा कर के इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, अब फीस की बात करेंगे, इसको अप्लाई करने के लिए आपको जो है सौ रुपये लगेंगे, हंड्रेड रुपीज़ जो है आपको चार्जेस लगेंगे। और इसमें अगर आप वुमन कैंडिडेट है तो आपको फ़ीस नहीं लगेंगी। अगर आप एस सी एस टी से आते हो, इसमें तो एस टी का वैकेंसी है ही नहीं, एस सी से आते हो आप तो आपको फ़ीस नहीं लगेंगी। बॉयज़ के लिए एक्स सर्विस मैन है कोई तो फ़ीस नहीं लगेंगी, पी डब्ल्यू डी है कोई फिजिकल हैंडीकैप तो उसको भी फ़ीस नहीं लगेंगी। अब थोड़ा आपको नीचे में आना है ताकि आपका एज रिलैक्सेशन आपको पता चल जाए। ये देखो यहाँ पर मैं एग्ज़ाम स्कीम लिखा है कि इसका आ, एक एग्ज़ाम की कितना होता है, दो टायर होता है, दो एग्ज़ाम होती है, एक एग्ज़ाम होती है। जो अपना पोस्ट कोड देखना है, यहाँ पे बीस बाईस लिखा है तो पंद्रह बाईस अपना पोस्ट कोड है। तो यहाँ पर मैं देखिए पंद्रह बाईस ये यहाँ पर मैं, ठीक है, तो अपना एक ही एग्ज़ाम होगा। ठीक है, दो घंटे का रहेगा, दो सौ मार्क्स का रहेगा पूरा टोटल, और ईच क्वेश्चन जो है एक मार्क का रहेगा शायद। यहाँ पर मैं देखो दो सौ मार्क, हाँ ईच क्वेश्चन एक मार्क का रहेगा। तो यहाँ आप ये सिलेबस पढ़ सकते हो, पूरा दिया गया है कि कैसे कैसे किस तरह से आता है। तो देखिए सिलेबस के बारे में अब मेरे को अब पढ़ाई के चीज़ का ज़्यादा नॉलेज नहीं है कि मैं आपको बुक बताऊँ, ये रिकमेंडेड वो कुछ नहीं बता सकता मैं आपको। आप जो है आपके सिटी में जो भी अच्छे से रीडिंग रूम जाते हैं, जो अच्छे दिन भर पढ़ाई में लगे रहते हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के, तो आप उनसे थोड़ा गाइडेंस लीजिएगा, ताकि मैं तो इस चीज़ के बारे में आपको कुछ नहीं बता सकता कि आप ये बुक पढ़ो, यहाँ पर जाओ वहाँ पर जाओ, वो एग्ज़ाम का तो हमें नॉलेज है ही नहीं, सीधी बात। ठीक है, तो यहाँ पर आप जो है एग्ज़ाम का देख लिए, तो ये भर्ती जो है बिल्कुल पूरा प्योरली एग्ज़ाम बेस पे होगा, जिसका अच्छे मार्क्स आएंगे मेरिट बनेंगी, एग्ज़ाम बेस पे ही बनेंगी। ठीक है, हमेशा की तरह नहीं कि मेरा नेशनल है मेरा इंटरनेशनल है तो मेरा नाम आ जाएगा, इसका नाम आ जाएगा, उसका नाम आ जाएगा, ऐसा नहीं है। उनको पढ़ा लिखा और पूरा होशियार बंदा चाहिए। ठीक है, यहाँ पर आपको एजुकेशन भी बता दिया गया और एज लिमिट बतानी है आपको, है ना। तो थोड़ा और नीचे में आना है आपने, मोड ऑफ सिलेक्शन यहाँ पे तो पहले ही बता दिया कि एग्ज़ाम बेस पे रहेगा, और नीचे में आना है अपने पूरा ताकि आपको आ, ये पता चल सके एज रिलैक्सेशन। देखिए यहाँ पर एज रिलैक्सेशन है, ये आपका एज रिलैक्सेशन। तो अब इसमें देखना है सात नंबर पे स्पोर्ट पर्सन का है। देखिए यहाँ मेरिटोरियस स्पोर्ट्स पर्सन, ठीक है, ये है अपना मेरिटोरियस स्पोर्ट पर्सन वाला। ठीक, तो यहाँ पढ़िए पूरा अच्छे से, अप टू फाइव ईयर्स, ठीक है, अप टू फाइव ईयर्स जो है यू आर के लिए रहेगा, यानी कि चालीस साल तक जो है यू आर का कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। अब आपका क्वेश्चन ये रहेगा कि सर मेरे दो हज़ार बारह का सर्टिफिकेट है, अठारह है, बीस है, उन्नीस है, कब का सर्टिफिकेट चलेगा? तो इसमें मेंशन नहीं किया गया है, कभी कभी सर्टिफिकेट यहाँ पे बिल्कुल चल सकता है। गेम बताता हूँ, रुकिए गेम लिस्ट बताता हूँ। अब यहाँ पर देखिए जैसा पाँच साल छूट मिल गई, आप चालीस साल तक अप्लाई कर सकते हो। अब एस सी एस टी है तो फोर्टी फाइव ईयर्स तक अप्लाई कर सकते हो। ओ बी सी है तो उसमें आठ साल ऐड कर दो थर्टी फाइव में आप, तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एज रिलैक्सेशन काफ़ी अच्छा मिल गया और ऊपर से उम्र में छूट है और वैकेंसी भी पूरा Sports के लिए है। दूसरा मतलब जो कॉम जो कॉमन बच्चे होते हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की चार चार पाँच पाँच साल से पढ़ाई करते हैं, तो वो लोग इसमें ना अप्लाई नहीं कर सकते। अगर बहुत ही कम लोग होंगे जिनके पास Sports सर्टिफिकेट रहता है और जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करता है कोई भी, तो यहाँ पर जो है मेरिट कम जाता है और कंपटीशन भी लो होता है इसमें, तो आप बिल्कुल इसमें अप्लाई करिएगा, ठीक है। अब ये हो गया आपका इस पीडीएफ को आपने इसमें पूरे इंस्ट्रक्शंस दिए गए आपको, क्या रिलैक्सेशन है, कैसे क्या रहेगा, सारा कुछ इसमें बना है। और आपका एग्ज़ाम सेंटर देखो, दिल्ली, दिल्ली एनसीआर, नोएडा, इसी एरिया में आपका जो है एग्ज़ाम सेंटर बनता है इसका, ठीक है। क्योंकि मैंने फॉर्म फिल किया था ऑनलाइन, तो उसमें एग्ज़ाम सेंटर का कुछ उन्होंने ऑप्शन नहीं दिया था कि आप मतलब आपके स्टेट में भी इसका एग्ज़ाम सेंटर ले सकते हो क्या, तो ऐसा कुछ नहीं था। अभी बीच में एक डी इनकी तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था जो जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट का था शायद, I think L L L D C का। तो उसमें क्या था, वैकेंसी रिजर्व था, नॉर्मल वैकेंसी में पूरा वैकेंसी Sports के लिए नहीं था, कुछ वैकेंसी था उसमें आई थिंक सौ के ऊपर में आसपास डेढ़ सौ के करीब कुछ वैकेंसी था, और उसमें सोलह वैकेंसी जो है Sports के लिए रिजर्व था। तो वो वाले में जैसा अभी एग्ज़ाम दे रखा है बच्चों ने, उनका रिज़ल्ट लगना है, तो अभी तक उसके बारे में कोई अपडेट नहीं है। उसके बारे में जैसे भी अपडेट आएंगे तो मैं बताऊंगा उसका मेरिट क्या बनता है आपको। अब यहाँ पे बात आती है आ, कि आपको किस गेम के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो देखो, मैं जब फॉर्म भर रहा था, क्योंकि मेरे को पता करना था कि इसमें गेम लिस्ट नहीं मिल रही थी, बहुत लोगों ने मेरे को कमेंट किया था इसके बारे में और क्वेश्चंस भी किए थे, कॉल भी किए थे कि सर इसमें Sports का वैकेंसी है पर आ, Sports Games पता नहीं चल रहे। तो यहाँ पर देखिए आपको मैंने ऑलरेडी एक फॉर्म भर रखा है इसमें, तो जो मैंने स्क्रीनशॉट लिया था उसका फॉर्म भरते समय पे, ठीक है। ये जो पोर्टल पे से मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया था फॉर्म फिल करते समय। तो यहाँ पर देखिए आपको, अभी इसमें तो नहीं दिख रहा है, हाँ यहाँ पर, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए ये फॉर्म जैसा आप लॉगिन कर लोगे, रजिस्ट्रेशन कर लोगे, उसके बाद आपको इंटरफेस आ जाएगा सामने। तो आपने जो है अप्लाई फॉर न्यू एप्लीकेशन करने करना है, फिर आपका पर्सनल डिटेल डालना है, फिर फ़ोटो अपलोड करना है, फिर क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस में ना आपको ये वाला पेज आ जाएगा। तो ये वाले पेज में आपको डिटेल लिख करके रहेगा, आपका कोड रहेगा यहाँ पर भी, जैसा junior labour welfare inspector code रहेगा, और यहाँ क्वालिफिकेशन में लिखा है सीधा, ठीक है, senior secondary school equivalent B में state national level player popular sport. तब देखिए पॉपुलर Sports में ना यहाँ ब्रैकेट में लिखा है उन्होंने कि पॉपुलर Sports यहाँ पर इनको कौन से चाहिए। देखिए यहाँ है Cricket, Hockey, Football, Kabaddi और Volleyball, ठीक है। तो ये पांच गेम है इसमें, तो ये पांच गेम के लोग ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बाकी गेम के लोग अप्लाई ना करें। यहाँ पर मैं बिल्कुल रेड में लिखा है कि ऊपर से अगर आपका क्वालिफिकेशन मैच नहीं होता है यानी Sports सर्टिफिकेट मैच नहीं होता है या स्पोर्ट डिसिप्लिन मैच नहीं होता है, तो similarly you will be rejected. तो जो पांच गेम दिए गए हैं इसमें, तो वही गेम वाले अप्लाई करें, दूसरे गेम वाले अप्लाई ना करें, ठीक है। अगर आपको ऑल Games की वैकेंसी देखनी है तो ऑलरेडी मैंने इनकम टैक्स के ऊपर में एक वीडियो बना रखा है, उसका डेटा भी गया नहीं, उसमें आप जा कर के आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। वो, वो ऑफलाइन फॉर्म है, उसका फॉर्म कैसे भरना है उसका भी वीडियो बना रखा है, आप वो भी चेकआउट कर सकते हो। और इसको ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जा कर के आप बिल्कुल इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। जिन लोगों ने अभी तक हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, तो ये टेलीग्राम ग्रुप है हमारा Sports Quota Recruitment के नाम से, तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन करिए ताकि अब तक जो भी न्यू vacancies है, एडमिट कार्ड, रिजल्ट, इसकी सारी अपडेट यहाँ से मिलेंगी। अगर आपने व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन किया है तो इसको ज्वाइन मत करिए, अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन किया है तो व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन मत करिए, ठीक है। यहाँ से आपको, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उनको पता चले कि Sports का वैकेंसी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में आता है। और मैं अभी भी बोलता हूँ कि ये Department जो था Delhi Transport Corporation, ये 50% लोगों को पता नहीं था कि यहाँ पे भी एक Sports का वैकेंसी आता है, वो भी रेगुलर नोटिस में, ठीक है ना। ये 50% को नहीं पता था। आज अगर वीडियो अपलोड हो गया तो अभी पता चल जाएगा। अब ये पता था तो वो जो नॉर्मल कैंडिडेट्स होते हैं, जो स्पोर्ट पर्सन नहीं होते, उनको पता रहता है कि यहाँ वैकेंसी आती है बोल करके। तो जो प्योर Sports पर्सन होता है, जो नेशनल मेडलिस्ट है, जो अच्छे से Sports पर्सन करता है, तो उनको नहीं पता थी, तो आज आपको पता चल गई ये अच्छी वैकेंसी है, ठीक है। इस वीडियो को पूरा देखना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ताकि उनको भी पता चले। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, सारी इन्फॉर्मेशन काटने में मुझे बहुत समय लगा था, तो ताकि इसको एक बिल्कुल लाइक बनता है, बिल्कुल लाइक दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। Thank you for watching my video. मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।